नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं mahabhagya और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। कार्तिक महीने की शुरुआत हो रही है और आपको कार्तिक महीने की शुरुआत के पहले ही ये बताने का प्रयत्न करेंगे, ये बताने की कोशिश करेंगे कि धार्मिक दृष्टिकोण से और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ये महीना कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कार्तिक के महीने के खान पान के, पूजा उपासना के नियम क्या हैं और कार्तिक का महीना अपने आप में इतना महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है। mahabhagya में आज क्या खास है आपके लिए, चलिए बताते हैं आपको। mahabhagya में आज बात करेंगे कि कार्तिक महीने की महिमा क्या है, कार्तिक महीने में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और अगर आप बहुत सारा धन चाहते हैं, क्योंकि इस महीने से धन का सीधा संबंध है, आज हम बात करेंगे कार्तिक के महीने की, इसके महिमा की और इसके विशेषताओं की। सबसे पहले जान लेते हैं आज का मंत्र। आज का मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का जप अगर कोई व्यक्ति कार्तिक के महीने में रोज शाम को करता है भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के सामने, तो उसको जीवन में धर्म की प्राप्ति भी होती है और उसको जीवन में धन की प्राप्ति भी होती है। इस मंत्र का जप पूरे कार्तिक महीने में संध्या काल को अवश्य करना चाहिए। अपने विषय पर आते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि कार्तिक के महीने की महिमा क्या है, इस महीने का इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए, कार्तिक मास हिंदू धर्म में अत्यधिक पवित्र महीना माना गया है। हिंदू धर्म में इसको सबसे ज्यादा पवित्र मानते हैं। हालांकि हिंदू धर्म में सावन का महीना, माघ का महीना भी बड़ा पवित्र होता है, लेकिन तकनीकी रूप से कार्तिक महीने को काफी ज्यादा पवित्र माना जाता है। चातुर्मास का अंतिम मास है। श्रावण, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक, ये चार चातुर्मास के महीने होते हैं। तो जो चौथा महीना है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको कहते हैं कार्तिक का महीना। इसी महीने में चातुर्मास समाप्त हो जाता है और इस महीने से जो नकारात्मक ऊर्जा है, जो निगेटिव शक्तियां हैं, वो कमजोर होती हैं और जो पॉजिटिव शक्तियां हैं या जो देव तत्व है वो इस महीने से मजबूत होता है।
इस महीने में धन और धर्म दोनों से संबंधित प्रयोग किए जाते हैं। कार्तिक के महीने में धन के प्रयोग भी होते हैं और धर्म को मजबूत करने के लिए, धर्म के मार्ग पर चलने के लिए भी इस महीने में प्रयोग किए जाते हैं। इसी महीने में तुलसी का रोपण होता है और इस महीने में विवाह सर्वोत्तम होता है। तुलसी का विवाह और तुलसी के पौधे की पूजा, तुलसी का पौधा लगाना, इसके लिए कार्तिक के महीने को बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं और पूरे कार्तिक के महीने में तुलसी की पूजा की जाती है। तुलसी का विवाह भगवान शालिग्राम के साथ करवाया जाता है। ये तमाम चीजें कार्तिक के महीने में होती हैं। इस महीने में दीप दान और दान करने से अक्षय शुभ फल की प्राप्ति होती है। अगर इस महीने में आप दीपक जलाएं, वैसे इस महीने में दीपक जलाने का सबसे बड़ा जो पर्व है दीपावली, वो कार्तिक के महीने में ही आता है। लेकिन अगर इस महीने में आप दीप दान करें और दान करें तो इससे आपको बहुत सारे शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस बार कार्तिक का महीना 25 अक्टूबर से 23 नवंबर तक रहेगा, यानी 25 अक्टूबर से 23 नवंबर का जो समय है ये कार्तिक के महीने का होगा, जिसमें आप धर्म के लिए, जिसमें आप धन की प्राप्ति के लिए बहुत सारे प्रयोग और बहुत सारे उपाय कर सकते हैं। ये जो कार्तिक का महीना है ये दरअसल संबंध रखता है कृत्तिका नक्षत्र से, और कृत्तिका है सूर्य का नक्षत्र। इसलिए याद रखिए कि इस महीने में जो ऊर्जा है, जो एनर्जी है, वो सूर्य की तरह होती है। यानी अगर आप कोशिश करें तो आपको बहुत सारी शुभ ऊर्जा, बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी इस महीने में मिल सकती है। कार्तिक के महीने में खान-पान और जीवनचर्या का पालन कैसे करें, किन बातों का ध्यान रखें, खान-पान में किस तरह की सावधानी रखें, वो भी जान लेते हैं। कार्तिक के महीने से जो स्निग्ध चीजें हैं, थोड़ी ऑयली चीजें हैं, हल्की सी तेल वाली चीजें हैं, जिनको स्निग्ध चीजें कहा जाता है, इनको खाया जाता है। और ड्राई फ्रूट्स खाने की सलाह दी जाती है। ड्राई फ्रूट्स भी अगर आप कार्तिक के महीने से खाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा।
जिन चीजों का स्वभाव गर्म हो और लंबे समय तक ऊर्जा बनाए रखें, ऐसी चीजों को खाना चाहिए, चाहे वो ड्राई फ्रूट्स हों, तिल हों, गोंद की चीजें हों, दूध, दही या गाय का घी हो, ऐसी तमाम चीजों को खाना इस महीने में अच्छा होता है। कार्तिक के महीने में दाल खाने की मनाही की गई है। कार्तिक के महीने में दाल वाली चीजें नहीं खानी चाहिए, क्योंकि ऐसा मानते हैं कि अगर कार्तिक के महीने में आप दाल वाली चीजें खाएंगे तो आपको पेट की दिक्कतें होंगी, खासतौर से गैसियस प्रॉब्लम, गैस की ट्रबल आपको हो सकती है। सूर्य की किरणों का स्नान भी इस महीने से उत्तम माना गया है। कार्तिक महीने के पहले सूर्य की रोशनी में बैठना बहुत अच्छा नहीं होता है, लेकिन कार्तिक महीने से अगर आप दो मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट सूर्य की रोशनी में बैठें तो आपके लिए बहुत सुंदर होगा। इस महीने में दोपहर में सोने की मनाही भी की गई है। वैसे ज्येष्ठ के महीने में कहते हैं ना कि दोपहर में सोना बड़ा अच्छा होता है, अगर आप दोपहर में सोएं तो बड़ा शुभ होता है, लेकिन कार्तिक के महीने में कहा जाता है कि दोपहर में सोना शुभ नहीं होता। कार्तिक के महीने में दोपहर में सोने से ब्लड प्रेशर शूटअप हो सकता है, इसलिए दोपहर में सोने से बचना चाहिए। आपको पहले भी बताया कि कार्तिक महीने का धन और धर्म से गहरा संबंध है। कार्तिक के महीने में जो भगवान विष्णु के भक्त हैं, भगवान कृष्ण के भक्त हैं, वो विशेष तरह की पूजा उपासना करते हैं, विशेष तरह की अर्चना करते हैं और उससे उन्हें विशेष तरह का फायदा होता है। अब ये जानते हैं कि कार्तिक महीने का धन से आखिर क्या संबंध है और धन प्राप्त करने के लिए कार्तिक महीने में क्या करना चाहिए। देखिए, कार्तिक का जो महीना है ये भगवान विष्णु का अत्यंत प्रिय महीना माना जाता है। भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। अब भगवान विष्णु को प्रिय है तो माता लक्ष्मी को भी प्रिय होगा, इसीलिए माता लक्ष्मी को भी ये महीना अत्यंत प्रिय है। इसी महीने भगवान विष्णु योग निद्रा से जग जाते हैं, भगवान विष्णु का शयन समाप्त होता है और सृष्टि में आनंद और कृपा की वर्षा होती है। जो नवीन और शुभ कार्य हैं, शुभ और मंगल कार्य हैं, ये भगवान विष्णु के जगने के बाद से शुरू हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि कार्तिक के महीने में मां लक्ष्मी धरती पर भ्रमण करती हैं और भक्तों को अपार धन का वरदान देती हैं। मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए ही इस महीने में बड़े प्रमुख पर्व मनाए जाते हैं जिनका धन के साथ सीधा संबंध है। एक है धन त्रयोदशी यानी धनतेरस, दूसरा पर्व है दीपावली और तीसरा पर्व है गोपाष्टमी। यानी कि कार्तिक के महीने में धनतेरस, दीपावली और गोपाष्टमी का पर्व मनाया जाता है।
इस महीने में अगर आप विशेष पूजा करें, अगर आप विशेष प्रयोग करें, तो आने वाले समय के लिए आप अपार धन पा सकते हैं। आने वाले समय में आपको बहुत सारा पैसा मिल सकता है और आप कर्ज से और घाटे से मुक्त हो सकते हैं। यानी इस महीने में अगर आप कोशिश करें, मां लक्ष्मी की कृपा आपको मिले, मां लक्ष्मी का वरदान आपको मिले, तो आप धन की मुश्किलों से बाहर आ जाएंगे, कर्ज आपका दूर होगा और आर्थिक नुकसान से भी आप सुरक्षित बने रहेंगे। अब कार्तिक के महीने में मां लक्ष्मी की कृपा मिलती है, ये बात क्लियर हो गई। धन का वरदान मिलता है, ये बात भी स्पष्ट हो गई। तो आखिर कार्तिक के महीने में मां लक्ष्मी की कृपा के लिए कैसे अपार धन मिलेगा? क्या उपाय करें कि कार्तिक के महीने में ढेर सारा धन प्राप्त हो और धन की मुश्किलें दूर हो जाएं? देखिए, वैसे तो कार्तिक महीने में मां लक्ष्मी की कृपा के लिए दीपावली जैसा बड़ा पर्व मनाया जाता है। दीपावली धन का ही पर्व है और इसको कार्तिक में मनाते हैं। घर घर में मां लक्ष्मी की पूजा होती है। फिर भी कार्तिक महीने में हर दिन मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए उपाय करने चाहिए। कार्तिक महीने में हर दिन अगर आप मां लक्ष्मी की कृपा के लिए उपाय करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। क्या करेंगे? कार्तिक महीने में रोज रात को भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की संयुक्त पूजा करेंगे। यानी भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी का संयुक्त चित्र हो या संयुक्त मूर्ति हो, उसको रख करके नियमित रूप से पूजा करेंगे। गुलाबी या चमकदार वस्त्र धारण करके मां लक्ष्मी की और भगवान विष्णु की पूजा करेंगे। अगर आपको धन प्राप्ति का उपाय करना है तो कमल गट्टे की माला से मंत्र जपेंगे। अगर कर्ज उतारना है तो स्फटिक की माला से मंत्र जपेंगे। और अगर धन कमाना है तो शंख की माला से मंत्र का जप करेंगे। कम से कम तीन माला 108 गुणे तीन बार रोज रात में आपको मंत्र जपना है। मंत्र कौन सा है? मंत्र वही है जो कार्यक्रम की शुरुआत में आपको बताया था। मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का नियमित जप करिएगा। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आपको तमाम मुश्किलें हैं, तो ऐसी दशा में केवल स्फटिक की माला से, सफेद स्फटिक की माला से रोज शाम को या रोज रात में ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप कीजिएगा। आपकी धन संबंधी, कर्ज संबंधी, नुकसान संबंधी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। और जब कार्तिक मास आपका समाप्त हो जाए तो इस माला को, जिस माला से पूरे कार्तिक में आपने मंत्र जपा है, इसको अपने धन के स्थान पर रख दीजिएगा। आपकी धन संबंधी, कर्ज संबंधी, घाटे संबंधी अगर कोई मुश्किल है तो वो मुश्किल दूर हो जाएगी। अब ये जानते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन, आपका पारिवारिक जीवन सुखद हो, आपका पारिवारिक जीवन अच्छा हो, तो इसके लिए क्या करेंगे? देखिए, पारिवारिक और वैवाहिक जीवन के लिए तुलसी की पूजा सबसे ज्यादा उत्तम मानी जाती है। और तुलसी लगाने के लिए और तुलसी की पूजा करने के लिए सबसे अच्छा जो महीना माना गया उसे कहा गया कार्तिक। तो कार्तिक के महीने में किसी भी दिन बेहतर होगा शुरुआत में ही, कल के दिन या परसों के दिन शुरुआत में ही तुलसी का पौधा अपने घर में ले आइए और घर में गमले में या जमीन में इसको लगाइए। जिस स्थान पर तुलसी का पौधा लगाएं वहां लाल रंग से एक स्वस्तिक बना दें। अगर गमले में लगाएं तो गमले पर लाल स्वस्तिक बना दें, या अगर जमीन में लगाएं तो चारों तरफ बाउंड्री करके उस बाउंड्री पर स्वस्तिक बना दें। अब रोज शाम को इस पौधे के नीचे घी का या तिल के तेल का दीपक जलाएंगे पूरे कार्तिक के महीने में, और सुखद पारिवारिक जीवन के लिए, सुखद वैवाहिक जीवन के लिए प्रार्थना करेंगे। रविवार के दिन दीपक नहीं जलाएंगे। रविवार के दिन तुलसी के पौधे के नीचे दीपक नहीं जलाएंगे। बाकी पूरे कार्तिक के महीने में रोज शाम के समय तुलसी के पौधे के नीचे दीपक जलाएंगे, उन्हें प्रणाम करेंगे, उनका आशीर्वाद लेंगे। निश्चित रूप से तुलसी मां की कृपा से वैवाहिक जीवन की मुश्किल दूर होगी, पारिवारिक जीवन खुशहाल होगा और जीवन में आनंद और प्रेम की बरसात होगी।